Hello friends, Jai Shri Krishna crochet channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए, ये हमने चार और पाँच के नंबर के laddu gopal जी की dress तैयार की है और इसको बनाने के लिए हमने अलग अलग कलर की wool का यूज़ किया है और इसी dress को हमने देखिए अपने चैनल पर दो नंबर के laddu gopal जी का भी वीडियो अपलोड किया था और इसको बनाने के लिए हमने थ्री फ्लावर की रो बनाई है और इसमें हमने टू फ्लावर बनाए हैं और इसमें हमने एक ही कलर की wool यूज़ की है और इसमें हमने डिफरेंट कलर की यूज़ की है। leftover wool को यूज़ करके आप भी इसे इस तरह से ब्यूटीफुल dress बना सकते हो। और इसको बनाने के लिए हमने एक कलर यूज़ किया है तो इसका ट्यूटोरियल कुछ डिफरेंट है, आप इसको हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हो। इसका वीडियो हम इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे देंगे, तो आप चाहे तो इस तरह से दो रो के फ्लावर बनाइए चाहे थ्री फ्लावर के, इनको इसी तरह से कलरफुल या एक ही कलर में बना सकते हो। तो जैसे कि उसको dress में हमने वाइट, देखिए इसको dress में हम लगाएंगे वाइट बीड्स। जो छोटी dress बनाई है उसमें हमने गोल्डन बीड्स लगाए थे। तो इस तरह से आप भी अलग-अलग तरह के किसी भी टाइप के डेकोरेटिव मटेरियल को यूज़ करके dress को सजा सकते हो। तो आइए इसका ट्यूटोरियल शुरू करते हैं। देखिए हमने ये घेरा बना लिया, इसमें हमने इस तरह से बीच में एक एक चेन लेकर कलियों वाला घेरा बनाया है। तो चाहे आप इसको प्लेन फ्लैट घेरा बनाइए या फिर इस तरह से कलियों वाला बनाइए या फिर फ्रंट पोस्ट का घेरा भी बना सकते हो इस तरह से। तो देखिए ये जो कलियों के बीच में एक एक चेन है ना, यहाँ पर हम वाइट कलर ज्वाइन करेंगे और यहाँ पर हम किसी भी एक चेन में धागा ज्वाइन कर देंगे और एक नॉट लगा लेंगे। और देखिए नॉट लगाने के बाद सेम जगह पर हम एक सिंगल क्रोशिया करेंगे और फिर उससे नेक्स्ट चेन पर एक सिंगल क्रोशिया करेंगे और फिर नेक्स्ट चेन पर सिंगल क्रोशिया। तो देखिए ये जो रो है इसी तरह से बनेगी। हर एक चेन पर हम एक एक सिंगल क्रोशिया करेंगे। और जो हमने सेम कलर के फ्लावर्स की dress बनानी है तो हमें ये सिंगल क्रोशिया नहीं करने, उसमें अलग तरह से किए जाएंगे। तो ये हम इस पूरा कर लेते हैं। देखिए सभी पर हमने जो बीच में एक एक चेन है सभी कलियों के बीच में, वहाँ पर भी हमने एक एक सिंगल क्रोशिया बनाया है। अब हम स्लिप स्टिच बना लेंगे।
जहाँ पर शुरू किया था वहीं पर इसको स्लिप स्टिच से ज्वाइन करके नॉट लगाकर wool कट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि अभी हमने आपको पहले भी बताया है कि अगर हम इस तरह से एक ही कलर के फ्लावर बन की का design बनाते हैं तो हमें ये वाइट कलर का सिंगल क्रोशिया का राउंड नहीं बनाना है। अगर जैसे कि इस design में हम अलग-अलग कलर की इस तरह से leftover wool को बची हुई उनको यूज़ करके बना रहे हैं, तो इसीलिए हमने एक वाइट सिंगल कलर की रो बनाई है। तो इसी तरह से आपके पास भी जो बची हुई ऊन को यूज़ करके बना रहे हो तो इस तरह से पहले एक राउंड बना लेंगे सिंगल क्रोशिया का। देखिए सबसे पहले हम येलो कलर शुरू करेंगे। ऊपर किसी भी चेन में हम येलो कलर को ज्वाइन कर देंगे और चेन बना लेंगे। जहाँ चेन बनाई है वहीं पर एक सिंगल क्रोशिया बनाते हुए धागे को पक्का कर देंगे और फिर हम फोर चेन बनाएंगे। फोर चेन बनाने के बाद वर्क को टर्न करेंगे, एक चेन छोड़ के उससे नेक्स्ट चेन पर हम एक चेन छोड़नी है और दूसरी चेन में हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। एक फ्लावर की रो बनाने के लिए हम तीन सिंगल क्रोशिया यूज़ करते हैं। तो अब देखिए तीन चेन बनाएंगे और ये जो लूप बनाया है चार चेन का, इसके अंदर डबल क्रोशिया करेंगे एक बार और ये दो बार। और देखिए अब फिर से हम थ्री चेन बना लेंगे और उनको ज्वाइन कर देंगे स्लिप स्टिच से। देखिए फ्लावर की एक पेटल बनकर तैयार हो गई और इसको साइड पे कर लेंगे। और अब थ्री चेन बनाएंगे और डबल क्रोशिया करेंगे, एक, दो। देखिए सेकंड पेटल तैयार हो गई और अब फिर से हम चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, चार चेन लेंगे, वर्क को टर्न करेंगे और देखिए ये जो थ्री चेन के पास पहला डबल क्रोशिया है वहाँ पर ऊपर हम उसकी चेन में इन चार चेन को ज्वाइन कर देंगे। फिर से एक लूप तैयार हो गया। देखिए अब इसके अंदर हम फिर से फ्लावर बनाएंगे, सेकंड फ्लावर शुरू करेंगे, तीन चेन बना लेंगे। अब इस लूप के अंदर डबल क्रोशिया करेंगे, एक, दो।
और अब हम थ्री चेन लेकर ज्वाइन कर देंगे उनको स्लिप स्टिच से। देखिए सेकंड फ्लावर की फर्स्ट पेटल बन गई जैसे कि नीचे बनाई थी। अब थ्री चेन लेंगे, डबल क्रोशिया करेंगे लूप के अंदर, एक, दो। देखिए सेकंड फ्लावर की भी जैसे नीचे दो पत्तियां बन गई, ऐसे ऊपर वाले फूल की भी दो पत्तियां बन गई। तो अब हम इसको कंप्लीट करेंगे सेकंड पेटल को, तीन चेन बनाएंगे और इनको थ्री चेन को ज्वाइन कर देंगे स्लिप स्टिच से। तो ये पेटल कंप्लीट हो गई बीच वाली। अब थ्री चेन बनाएंगे और डबल क्रोशिया करेंगे, एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, फिर से थ्री चेन बना लेंगे और उनको थ्री चेन्स को ज्वाइन कर देंगे उसी लूप के अंदर स्लिप स्टिच से। देखिए ये फ्लावर तैयार हो गया। अब नीचे वाला फ्लावर भी कंप्लीट कर लेते हैं। थ्री चेन बनाएंगे और उसको ज्वाइन कर देंगे स्लिप स्टिच से। तो नीचे वाले फ्लावर की सेकंड पेटल कंप्लीट हो गई। अब फिर से थ्री चेन बनाएंगे हम, one two three, three chains हो गई। डबल क्रोशिया करेंगे, वन टू। अब हम थ्री चेन बनाएंगे, वन टू थ्री चेन और इनको ज्वाइन कर देंगे स्लिप स्टिच से। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों फ्लावर्स बनकर कंप्लीट हो गए। अब हम नॉट लगाकर येलो कलर को यहीं पर कट कर देंगे। देखिए इस तरह से कितना ब्यूटीफुल फ्लावर बने हैं दो। तो अब ये जो धागे कट किए हैं इनको बाद में हम बताएंगे कि किस तरह से एडजस्ट करना है। अब देखिए हम सेकंड कलर लगा लेंगे, ग्रीन कलर लगाएंगे। देखिए जहाँ फ्लावर बनाया है उससे नेक्स्ट चेन को काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। तो सिक्स चेन के ऊपर हम जो है ग्रीन कलर को ज्वाइन कर देंगे। और अब देखिए जहाँ नॉट लगाने के बाद वहीं पर एक सिंगल क्रोशिया बना के पक्का कर लेंगे धागे को और वर्क को टर्न करेंगे। बैक साइड से हम चार चेन बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार। चार चेन बनाने के बाद एक चेन छोड़ के उससे नेक्स्ट चेन पर हम सिंगल क्रोशिया कर देंगे। तो एक फ्लावर की रो बनाने के लिए हम तीन चेन को यूज़ करते हैं। थ्री चेन बनाएंगे और ये जो ग्रीन कलर का लूप है इसके अंदर डबल क्रोशिया करेंगे दो बार और फिर से तीन चेन बना लेंगे। इनको ज्वाइन कर देंगे स्लिप स्टिच से। तीन चेन बनाएंगे, दो बार डबल क्रोशिया करेंगे। देखो दो पत्तियां तैयार हो गई फ्लावर की। और चार चेन बनाएंगे, वर्क को टर्न करेंगे। जो थ्री चेन के पास पहला डबल क्रोशिया है उसके ऊपर हम चार चेन को ज्वाइन करेंगे, वर्क को टर्न करेंगे और थ्री चेन बनाएंगे। और जो लूप बनाया अभी चार चेन का उसके अंदर दो बार डबल क्रोशिया करेंगे। फिर से थ्री चेन बनाएंगे, एक दो तीन, और उसको ज्वाइन कर देंगे स्लिप स्टिच से। ऊपर वाले फ्लावर की पहली पत्ती तैयार हो गई। अब दूसरी बनाएंगे, तीन चेन, दो डबल क्रोशिया, फिर से थ्री चेन बनाएंगे और उनको ज्वाइन कर देंगे स्लिप स्टिच से। फिर से थ्री चेन बनाकर एक डबल क्रोशिया करेंगे और फिर दूसरा डबल क्रोशिया, फिर से थ्री चेन लेंगे और इनको ज्वाइन कर देंगे स्लिप स्टिच से। तो फ्रेंड्स ये design बहुत ही easy है बनाने में और देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। और देखिए ये एक फ्लावर तैयार हो गया ऊपर वाला, जैसा इधर बनाया था सेम इधर भी बना दिया हमने। अब नीचे वाला फ्लावर कंप्लीट कर लेंगे थ्री चेन बनाकर, उसको ज्वाइन कर देंगे स्लिप स्टिच से नीचे वाले लूप में। देखो बीच वाली पेटल कंप्लीट हो गई। और फिर से तीन चेन बनाएंगे। तो हमें हर एक पत्ती इस तरह से बनानी है, साइड पे तीन तीन चेन है और बीच में दो डबल क्रोशिया है। तो इसी तरह से सभी पत्तियां। अब फिर से थ्री चेन लेकर लास्ट पेटल को भी हम कंप्लीट कर लेंगे। स्लिप स्टिच से ज्वाइन करना है हमें हर बार थ्री चेन्स को। तो नॉट लगाकर ग्रीन कलर को कट करेंगे।
और देखिए जैसे कि आपको ये बताया है, ये दोनों फ्लावर की रो बना के बताई है, इसी तरह से यहाँ से काउंट करेंगे सिक्स चेन में फिर से हम एक नया कलर स्टार्ट करेंगे और उसको इस तरह से बैक करेंगे, जैसा कि यहाँ बताया ना आपको, इसी तरह से हर बार हमें बनाना है और इन सब पे इस तरह से बची हुई जो ऊन है या फिर एक ही कलर यूज़ करके आप इसको कंप्लीट कर लीजिएगा। देखिए ये कंप्लीट हो गया, कितने सुंदर dress बनी है, ये अलग-अलग कलर को यूज़ किया हमने। देखो ये सभी धागे जो पीछे कट किए थे एडजस्ट कर दिए हमने, तो अभी एक कलर रखा है हमने आपको बताने के लिए। देखो जहाँ ग्रीन कलर का सिंगल क्रोशिया है ना, वहाँ पर पीछे से क्रोशिया हुक को निकालेंगे और ये जो धागा कट किया था लास्ट में उसको निकाल देंगे, पीछे ले जाएंगे और जहाँ पे शुरू किया था वो धागा है कट की और जो लास्ट में कट किया था, दोनों धागों को पकड़ के ये जो ग्रीन कलर के लूप हैं उसके अंदर से निकाल देंगे। तो जो भी कलर हमने एडजस्ट करना है उसको उसी फ्लावर के पीछे ही एडजस्ट करेंगे, जो भी कलर है, जैसे ग्रीन के पीछे ग्रीन को, येलो के पीछे येलो, इसी तरह से सेम कलर को उसी में एडजस्ट कर देंगे तो पता भी नहीं चलेगा, फिनिशिंग के साथ धागा एडजस्ट हो जाएगा। तीन चार बार हम इसको लूप से निकाल के एडजस्ट कर देते हैं और ये जो धागा पक्का हो जाता है। चाहे तो इसको लूप ग्लू से चिपका दीजिए या फिर कैंची से एक्स्ट्रा धागे को कट कर दीजिए। तो इस तरह से पीछे से भी पूरी फिनिशिंग के साथ धागे भी नहीं दिखते। और देखिए सभी एडजस्ट कर दिया हमने, तो ये dress कंप्लीट हो गई। तो आप भी इसको डेकोरेट कर लीजिएगा दोनों फ्लावर में कुछ किसी भी तरह का मटेरियल लगा के। जैसा कि हमने इसमें गोल्डन कलर के बीड्स लगाए हैं, इसमें हम वाइट यूज़ करेंगे। यहाँ पर फूलों में एक एक मोती लगाएंगे। तो आप, आप भी इसको इस तरह से तीन फ्लावर में बनाइएगा कलरफुल dress को, और चाहे तो एक ही कलर बनाइएगा, जैसा भी आपको बनाना है अपने ठाकुर जी के लिए ज़रूर बनाइए प्यारे से dress को। और आपको पसंद आती है हमारी वीडियो तो लाइक और शेयर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा आपको design. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Jai Shree Krishna.